Hi guys, how is everyone doing? तो आज की विडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि मार्केट से जब आप आवोकाडो खरीद के लाते हैं तो उसे चेक कैसे करना है, कि वो पका हुआ है या नहीं या वो खाने लायक है या नहीं या उसे एक-दो दिन wait करना है, उसे पकाना है, उसे पेपर में wrap करके रखना है और फिर उसे consume करना है क्योंकि कई बार ऐसे होता है कि market से avocado लाते हैं लगता है कि तयार है या फिर कई लोगों को पता नहीं होता कि वो तयार है या नहीं और वो काटते हैं और they realize कि यह avocado कच्छा है तो क्योंकि मैं अवो काड़ोस के विडियो बनाती रहती हूं तो मेरे friends और relatives मुझे personally मेरे Instagram, DM, Whatsapp पे हमेशा पूछते रहते हैं यार मैं या अवो काड़ो लेकिया युँ प्लीज जरह बताओ मैं ये नो चेक करके बताओ कि यह पका हूँ है या नहीं क्योंकि ये पिछली बार में लाई थी और मैंने काट दिया था और मेरे पूर अवो काड़ो वेस्ट हो गया था इसे हलका सा ऐसे यहां से दबा के देखिये, अगर यह हलके से दबाने में ही यह प्रेस हो रहा है, बहुत स्लाइटली, इसे बहुत जादा जोर से प्रेस नहीं करना है, यह आवकाडो जाएंगे, पंक्चर हो जाएंगे, and you don't want that, बहुत स्लाइटली प्रेस करके देखिये, अगर यह आसानी से प्रेस हो रहा है, that means it is ripe enough to consume, अगर यह पत्थर जैसा hard है, you know अगर इसका color dark green है, लेकिन उसके बावजूद अकर जब आप उसे प्रेस करने की कोशिश कर रहे हैं, और यह बहुत जादा hard है, जरा भी प्रेस में ही हो रहा है, that means इसे आपको बापिस रहा है यह नहीं है, if you can press it अराम से, that means यह पक चुका है, और अगर आप जरा सा प्रेस कर रहे हैं, और यह बहुत जादा पिचक जाए, that means यह आवोकाडो खराब हो चुका है, and you can't consume it, and now I'll show you how do you cut an avocado, you remove this, right in the center, and then you don't pull it apart, you just twist it, twist किया, यह निकलाया, so I hope this video helped you, and next time आपके कोई भी avocados, जो भी आप खरीद के लाए, वो वेस्ट नहीं, and you're able to check it for yourself, के वो राइप है या नहीं, so I'll see you in the next video, till then, take good care of yourself, eat healthy, and be a better version of yourself every single day.